दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों घटना चक्र GS दृष्टि आर्थिक एवं सामाजिक विकास श्रृंखला के अंतर्गत इस वीडियो में प्रस्तुत है अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्रक यानी औद्योगिक क्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य एवं अध्ययन सामग्री। इसमें हम भारत की प्रमुख औद्योगिक नीतियाँ, नई औद्योगिक नीति, लघु सूक्ष्म और मध्यम उद्यम, उद्योगों का वर्गीकरण, भारत में औद्योगिक वित्त के स्रोत, महारत्न कंपनियाँ और वर्तमान स्थिति तथा खनिज उत्पादन के आंकड़ों से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों को कवर करेंगे, जो आपके आगामी परीक्षाओं के सामान्य अध्ययन और सामान्य ज्ञान के अर्थव्यवस्था तथा आर्थिक और सामाजिक विकास खंड के लिए बहुत ही उपयोगी हैं। तो आइए शुरू करते हैं आज का वीडियो, द्वितीयक क्षेत्र यानी औद्योगिक क्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री। दोस्तों औद्योगिक क्षेत्र के अंतर्गत विभिन्न औद्योगिक नीतियां, उद्योगों का वर्गीकरण, इनको शामिल किया जाता है। अगर हम करंट में आर्थिक समीक्षा 2021-22 के आंकड़ों को देखें तो यहाँ पर देखिए जीवीए यानी सकल मूल्यवर्धन में भागीदारी यहाँ पर जो है 28.2% 21-22 के पहले वार्षिक अनुमानों के आधार पर और वृद्धि दर 11.8% अनुमानित है आर्थिक समीक्षा 2021-22 के अनुसार उद्योग क्षेत्र की। भारत की प्रमुख औद्योगिक नीतियों की बात करें तो भारत की पहली औद्योगिक नीति 1948 की औद्योगिक नीति है। इसका संशोधन किया गया 1956 में दूसरी औद्योगिक नीति, तीसरी औद्योगिक नीति 1977 में, चौथी 1980 की और पांचवी 1991 की औद्योगिक नीति है। थोड़ा-थोड़ा ये जो हमारे औद्योगिक नीतियों के प्रावधान थे उनके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। 1948 की जो औद्योगिक नीति थी इसके प्रस्तुतकर्ता श्यामा प्रसाद मुखर्जी, जो कि तत्कालीन उद्योग और आपूर्ति मंत्री थी। इसकी विशेषता ये थी कि ये स्वतंत्र भारत की पहली औद्योगिक नीति थी और इसमें मिश्रित अर्थव्यवस्था के स्वरूप का निर्धारण किया गया और इसमें प्रावधान यानी बृहद उद्योगों का चार श्रेणियों में वर्गीकरण, ये 1948 की औद्योगिक नीति की विशेषताएं थीं। दूसरी औद्योगिक नीति 1956 की है। इसके प्रस्तुतकर्ता तत्कालीन प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। इसमें प्रावधान ये किया गया कि उद्योगों का तीन अनुसूचियों में वर्गीकरण किया गया। एक तो अनुसूची ए, जिसमें केंद्र सरकार का पूर्ण एकाधिकार रहेगा। अनुसूची दो में मुख्यतः सरकार और सरकार के सहयोग से निजी क्षेत्र द्वारा संचालन, और तीसरी अनुसूची में निजी उद्यमों को उद्योग स्थापित करने का प्रावधान दूसरी औद्योगिक नीति में किया गया।
तीसरी औद्योगिक नीति जो 1977 की थी, इसके प्रस्तुतकर्ता तत्कालीन उद्योग मंत्री जॉर्ज फर्नांडिस थे और विशेष तथ्य इसमें ये रहा कि लघु और कुटीर उद्योगों के प्रवर्तन और विकास पर बल दिया गया और उद्योगों का तीन श्रेणियों में वर्गीकरण किया गया, अति लघु, जिला उद्योग केंद्र और संयुक्त क्षेत्र के। अगर हम 1980 के औद्योगिक नीति की बात करें तो इसमें आधुनिकीकरण के विस्तार पर बल दिया गया, पिछड़े क्षेत्रों के विकास प्रमुख प्राथमिकता रही और आर्थिक संघवाद की धारणा पर बल दिया गया 1980 की औद्योगिक नीति में। नई औद्योगिक नीति जो हमारी लागू हुई है उन्नीस सौ इक्यानवे में आई है और 1990 के आर्थिक संकट के पृष्ठभूमि में नई औद्योगिक नीति की घोषणा की गई और 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को भारत की न्यू इंडस्ट्रियल पॉलिसी इसमें व्यापक परिवर्तन के साथ इसकी घोषणा हुई है। दोस्तों, नई औद्योगिक नीति जो है इसके तीन आधार स्तंभ हैं। इसमें उदारीकरण यानी लिबरलाइजेशन, निजीकरण यानी प्राइवेटाइजेशन और वैश्वीकरण यानी ग्लोबलाइजेशन पर बल दिया गया है। एलपीजी इसको शॉर्ट में कहा जाता है और एलपीजी के फलस्वरूप भारत मिश्रित समाजवाद से मिश्रित पूंजीवाद की ओर अग्रसर हो रहा है। दोस्तों, नई आर्थिक नीति की घोषणा 24 जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे को तत्कालीन प्रधानमंत्री पीवी नरसिम्हा राव ने किया था और भारत में उदारीकरण का अग्रदूत भूतपूर्व वित्त मंत्री डॉक्टर मनमोहन सिंह को जाता है, जो कि भारत के पूर्व प्रधानमंत्री रहे हैं। नई औद्योगिक नीति में उठाए गए प्रमुख कदम कौन-कौन से रहे हैं? तो पहली बात तो ये कि औद्योगिक लाइसेंसिंग से मुक्ति, और इसमें 18 प्रमुख उद्योगों को छेड़ छोड़कर से सभी उद्योगों के लिए लाइसेंस लेने की अनिवार्यता समाप्त की गई। सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित उद्योगों में कमी की गई और 17 उद्योगों को घटाकर 8 कर दिया गया। और दोस्तों, इसके अलावा आप देखिए कि वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय भारत सरकार की वार्षिक रिपोर्ट 2020-21 के अनुसार वर्तमान में केवल 4 उद्योगों को अनिवार्य लाइसेंस के तहत और 2 उद्योगों को सार्वजनिक क्षेत्र के लिए आरक्षित किया गया है। अनिवार्य लाइसेंस के तहत जो उद्योग शामिल किए गए हैं, याद रखिएगा, तंबाकू से संबंधित उत्पाद जिनमें सिगार, सिगरेट और अन्य उत्पाद हैं। दूसरा, इलेक्ट्रॉनिक एरोस्पेस और रक्षा उपकरण, औद्योगिक विस्फोटक और विनिर्दिष्ट खतरनाक रसायन हैं। इसके अलावा सार्वजनिक क्षेत्र के लिए जो आरक्षित उद्योग हैं उसमें परमाणु ऊर्जा और रेलवे परिचालन है। विदेशी निवेश को प्रोत्साहन इसमें दिया गया है और नई औद्योगिक नीति में विदेशी निवेश यानी फॉरेन इन्वेस्टमेंट जो है, इन दोनों रूपों को प्रत्यक्ष और अप्रत्यक्ष रूप दोनों को प्रोत्साहित किया गया है।
और इसके अलावा आप जान लीजिए कि एमआरटीपी परिसंपत्ति सीमा की समाप्ति की गई और एकाधिकार और अवरोधक व्यापार व्यवहार जिसको एमआरटीपी एक्ट कहा जाता है, उन्नीस सौ उनहत्तर इसके अंतर्गत आने वाली कंपनियों की अधिकतम परिसंपत्ति सीमा समाप्त की गई, जिससे वे अधिक निवेश, विलय और अधिग्रहण करके अपनी उत्पादक गतिविधियों को प्रोत्साहित कर सकें और इसमें चरणबद्ध उत्पादन की अनिवार्यता का अंत कर दिया गया। कुछ अन्य महत्वपूर्ण तथ्यों को देख लेते हैं जो परीक्षाओं के लिए अति संभावित हैं। देखिए, फेमा का फेरा का प्रतिस्थापन, फेमा द्वारा फेरा का प्रतिस्थापन कब हुआ? तो फेरा इसका फुल फॉर्म है फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशन एक्ट। इसके स्थान पर फेमा लाया गया, फॉरेन एक्सचेंज मैनेजमेंट एक्ट, इसको जून 2000 से लागू किया गया है। आइए जानते हैं सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विकास यानी एमएसएमईडी अधिनियम 2006 के बारे में। दोस्तों, एमएसएमईडी अधिनियम 2006 में इसका प्रारंभ 2 अक्टूबर 2006 से हुआ और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योगों के लिए निवेश सीमा को दो वर्गों, विनिर्माण और सेवा क्षेत्र में वर्गीकृत किया गया, जिसके तहत संयंत्र और मशीनी के लिए, मशीनरी के लिए निवेश सीमा जो है इस प्रकार है। देखिए, सूक्ष्म के लिए संयंत्र और मशीनरी में निवेश 25 लाख रुपए से अधिक न हो, उपकरण में निवेश 10 लाख से अधिक न हो। लघु उद्योग के लिए संयंत्र और मशीनरी में निवेश 25 लाख रुपए से अधिक लेकिन 5 करोड़ रुपए से अधिक न हो, और उपकरण में निवेश 10 लाख रुपए से अधिक लेकिन 2 करोड़ रुपए से अधिक न हो। और इसी प्रकार मध्यम उद्योग श्रेणी के अंतर्गत संयंत्र और मशीनरी में निवेश 5 करोड़ रुपए से अधिक लेकिन 10 करोड़ रुपए से अधिक न हो, और उपकरण में निवेश 2 करोड़ रुपए से अधिक लेकिन 5 करोड़ रुपए से अधिक न हो। और 2020 में इस अधिनियम में संशोधन करके एमएसएमई हेतु नया वर्गीकरण किया गया है, जो कि जुलाई 2020 से प्रभावी है। और इसमें आप देख सकते हैं कि संयुक्त मापदंड में निवेश और वार्षिक टर्नओवर जो है बढ़ा दिया गया है। सूक्ष्म उद्योग में निवेश रुपए एक करोड़ तक और कारोबार रुपए पाँच करोड़ तक, लघु उद्योगों में निवेश दस करोड़ तक और कारोबार पचास करोड़ तक, और मध्यम में निवेश जो है पचास करोड़ तक और कारोबार दो सौ पचास करोड़ तक। ये जो है निवेश और वार्षिक टर्नओवर की सीमा फिर से संशोधित की गई है। आप जान लीजिए उद्योगों का वर्गीकरण, तो ये कुटीर यानी घरेलू उद्योग, सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग और बृहद पैमाने के उद्योग यानी भारी उद्योग में उद्योगों का वर्गीकरण किया जाता है। भारत में औद्योगिक वित्त के स्रोत कौन-कौन से हैं? तो आप जान लीजिए भारत में औद्योगिक वित्त के स्रोतों को दो भागों में वर्गीकृत किया जा सकता है। एक तो संस्थागत स्रोत जिसमें ICICI, IFCI, IDBI, IIBI और यूटीआई हैं।
और आंतरिक स्रोतों में अंश पूंजी, शेयरों की बिक्री, ऋण पत्र, लाभ का पुनर्निवेश और स्वैच्छिक जमा इत्यादि शामिल हैं। भारत में औद्योगिक वित्त के संस्थागत स्रोतों के बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। इसमें एक देखिए महत्वपूर्ण है भारतीय औद्योगिक वित्त निगम लिमिटेड, जिसको आईएफसीआई कहा जाता है। इसकी स्थापना याद रखिएगा 1948 में हुई और इसका कार्य औद्योगिक प्रतिष्ठानों को दीर्घकालीन और मध्यकालीन ऋण देना, औद्योगिक उत्पादन क्षमता में अस्थायी सुधार के लिए ऋण प्रदान करना है। आईसीआईसीआई यानी भारतीय औद्योगिक साख और निवेश निगम, इसकी स्थापना 1955 में हुई। इसका कार्य निजी क्षेत्र में स्थापित औद्योगिक इकाइयों का वित्त पोषण है और वर्ष 2002 में इस संस्था का विलय आईसीआईसीआई बैंक में कर दिया गया। इसी प्रकार संस्थागत स्रोतों में भारतीय यूनिट ट्रस्ट यानी यूटीआई है, जिसकी स्थापना फरवरी 1964 में और इसका कार्य 1 जुलाई 1964 से प्रारंभ हुआ। भारतीय औद्योगिक विकास बैंक, जिसको आईडीबीआई कहा जाता है, इसकी स्थापना 1964 में हुई और इसका कार्य दोस्तों औद्योगिक उद्देश्यों के सभी स्तरों का वित्त पोषण और आधारभूत उद्योगों को प्रोत्साहन देना है। अक्टूबर 2004 से इसे वाणिज्यिक बैंक के रूप में अधिसूचित कर दिया गया है। दोस्तों, भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक यानी आईआईबीआई 1971 में भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण निगम लिमिटेड की स्थापना वित्तीय रूप से कमजोर औद्योगिक इकाइयों को वित्तीय सहायता उपलब्ध कराने के लिए की गई। 1985 में इसमें भारतीय औद्योगिक पुनर्निर्माण बैंक में रूपांतरित कर दिया गया और उन्नीस सौ सत्तानवे में पुनः इसका नाम बदलकर भारतीय औद्योगिक निवेश बैंक कर दिया गया। इसका कार्य बीमार यानी रुग्ण औद्योगिक इकाइयों का वित्त पोषण करना है। भारतीय लघु उद्योग विकास बैंक यानी सिडबी जो है, इसकी स्थापना 2 अप्रैल 1990 को हुई। अप्रैल 1990 से ये कार्यरत है। इसका कार्य लघु उद्योगों को वित्त पोषण उपलब्ध कराना है। आइए जानते हैं औद्योगिक उत्पादन सूचकांक यानी इंडस्ट्रियल प्रोडक्शन इंडेक्स के बारे में। दोस्तों, राष्ट्रीय सांख्यिकी कार्यालय यानी एनएसओ द्वारा औद्योगिक प्रदर्शन और विकास के मापन के लिए औद्योगिक उत्पादन सूचकांक जारी किया जाता है। इस सूचकांक में विनिर्माण, खनन और विद्युत तीन घटक शामिल किए जाते हैं और सर्वाधिक भारांश विनिर्माण का है। भारत में औद्योगिक मिल या फैक्ट्री की स्थापना की बात करें तो सबसे पहले कागज फैक्ट्री 1812 में श्रीरामपुर पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया। सूती वस्त्र 1818 में सूती वस्त्र की फैक्ट्री फोर्ट ग्लास्टर कोलकाता पश्चिम बंगाल में। जूट की कंपनी, जूट की फैक्ट्री 1855 में रिसरा पश्चिम बंगाल में और सीमेंट की फैक्ट्री 1904 में चेन्नई में, एल्यूमिनियम 1937 में जेके नगर पश्चिम बंगाल में स्थापित किया गया है। अब जान लेते हैं नवरत्न कंपनियों के बारे में। दोस्तों, भारत में सार्वजनिक क्षेत्र की नौ चुनिंदा कंपनियों को निर्णय में अधिक स्वतंत्रता देने के लिए उन्नीस सौ सत्तानवे में नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया था। और एक बहुत ही महत्वपूर्ण है, महारत्न कंपनियाँ क्या हैं? तो देश में महारत्न कंपनियों की शुरुआत 2010 से हुई और महारत्न कंपनियों के लिए जो मानक है पिछले तीन वर्षों में उनका वार्षिक निवल लाभ पाँच हज़ार करोड़ रुपए हो, कंपनी का निवल मूल्य पंद्रह हज़ार करोड़ रुपए हो और तीन वर्षों में औसत रूप से पच्चीस हज़ार करोड़ रुपए का कारोबार किया गया हो और शेयर बाजार में सूचीबद्ध हो। ऐसी कंपनियों को महारत्न कंपनियाँ कहा गया है। दोस्तों, भारत में वर्तमान में अगर हम देखें तो कुल बारह महारत्न कंपनियाँ हैं और आप देख सकते हैं इसमें जो कंपनियाँ हैं एच पी सी एल यानी Hindustan petroleum corporation limited, B P C L यानी Bharat petroleum corporation limited, P G C I L यानी power grid corporation limited, GAIL यानी भारतीय गैस प्राधिकरण limited, gas authority of India limited, SAIL यानी steel authority India limited, I O C यानी भारतीय तेल निगम, ओ एन जी सी तेल और प्राकृतिक गैस निगम। इसके अलावा भेल है हमारा Bharti heavy electronics limited, P F C power finance corporation, C I L coal India limited, N T P C यानी राष्ट्रीय ताप विद्युत निगम और आर ई सी, इसका पूर्व नाम ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड है और ये वर्तमान में बारह कंपनियां महारत्न कंपनियों की श्रेणी में शामिल हैं। भारत में प्रमुख खनिज उत्पादन और भंडारण के आंकड़ों को देख लिया जाए तो आप देख सकते हैं दोस्तों, खनिज शीर्ष उत्पादक राज्य और शीर्ष भंडारण राज्य में बॉक्साइट जो है, सिक बॉक्साइट उत्पादन में ओडिशा प्रथम स्थान पर, भंडारण में भी उड़ीसा है। बायराइट में आंध्र प्रदेश प्रथम स्थान पर, भंडारण भी प्रथम स्थान पर है। क्रोमाइट में ओडिशा उत्पादन में प्रथम स्थान, भंडारण में भी। कोयला में छत्तीसगढ़ उत्पादन में प्रथम स्थान पर, जबकि भंडारण में झारखंड है। प्राकृतिक गैस उत्पादन में असम पहले स्थान पर और भंडारण में भी असम का ही स्थान है। ग्रेफाइट उत्पादन में झारखंड पहले स्थान पर, भंडारण की दृष्टि से अरुणाचल प्रदेश प्रथम स्थान पर है। और लौह अयस्क महत्वपूर्ण जो है खनिज है, इसमें उत्पादन में उड़ीसा प्रथम स्थान पर, जबकि कर्नाटक भंडारण में प्रथम स्थान पर है। लिग्नाइट में उत्पादन तमिलनाडु प्रथम स्थान, भंडारण में भी तमिलनाडु का ही स्थान है। ताम्र अयस्क मध्य प्रदेश उत्पादन में पहले स्थान पर है, जबकि भंडारण की दृष्टि से राजस्थान शीर्ष पर है। और हीरा उत्पादन में मध्य प्रदेश और भंडारण में भी मध्य प्रदेश ही है। दोस्तों, विश्व में अगर जो हम खनिज उत्पादन और भंडारण के आंकड़ों की बात करें तो खनिज शीर्ष उत्पादक और शीर्ष भंडारण में देखें तो कैडमियम में शीर्ष उत्पादन में चीन और भंडारण की दृष्टि से भी चीन है। कोयला में चीन उत्पादन की दृष्टि से प्रथम स्थान पर, भंडारण में अमेरिका शीर्ष पर है।
तांबा उत्पादन में चिली का प्रथम स्थान है, भंडारण में भी चिली है। हीरा, तो हीरा उत्पादन में रूस प्रथम स्थान पर, भंडारण की दृष्टि से भी रूस का शीर्ष स्थान है। स्वर्ण उत्पादन में चीन का पहला स्थान, जबकि ऑस्ट्रेलिया भंडारण में प्रथम स्थान पर है। और लौह अयस्क में देखिए ऑस्ट्रेलिया प्रथम स्थान पर उत्पादन और भंडारण दोनों में है। और इसी प्रकार अगर हम देखें कच्चा तेल में, तो क्रूड ऑयल में अमेरिका उत्पादन में प्रथम स्थान पर, भंडारण में वेनेजुएला। और प्राकृतिक गैस की दृष्टि से अगर हम देखें दोस्तों, तो प्राकृतिक गैस की दृष्टि से आप देख सकते हैं कि जो अमेरिका है वो प्रथम स्थान पर उत्पादन में है, जबकि भंडारण में रूस का स्थान है। चांदी उत्पादन में मैक्सिको शीर्ष पर है और पेरू भंडारण की दृष्टि से शीर्ष स्थान पर है। परीक्षाओं की दृष्टि से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों को देख लेते हैं। देखिए, औद्योगिक नीति 1977 के प्रावधानों के तहत भारत सरकार द्वारा जिला उद्योग केंद्र या डीआईसी की स्थापना कब की गई? तो याद रखिएगा, औद्योगिक नीति 1977 के प्रावधानों के तहत जिला उद्योग केंद्र की स्थापना की गई। एकाधिकार और अवरोधक व्यापार व्यवहार एमआरटीपी अधिनियम उन्नीस सौ उनहत्तर में पारित हुआ था, याद रखिएगा। और सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्यम विकास अधिनियम 2006 के अनुसार एमएसएमई को दो वर्गों में बांटा गया है, विनिर्माण और सेवा उपक्रम में। मेक इन इंडिया का लोगो क्या है? तो ये शेर है। और विश्व बौद्धिक संपदा संगठन का मुख्यालय कहाँ पर है? याद रखिएगा, जेनेवा, स्विट्जरलैंड में। और प्रधानमंत्री मुद्रा कोष के तहत प्रदत्त ऋण राशि कितनी है? तो याद रखिएगा 10 लाख रुपए है प्रधानमंत्री मुद्रा योजना के तहत ऋण जो प्रदान की जाती है उसकी धनराशि। तो दोस्तों ये था जो है घटना चक्र GS दृष्टि आर्थिक और सामाजिक विकास के अंतर्गत अर्थव्यवस्था के द्वितीय क्षेत्र यानी उद्योग क्षेत्र से संबंधित महत्वपूर्ण तथ्य और परीक्षाओं की दृष्टि से महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री जो आपके आगामी परीक्षाओं के लिए बहुत ही उपयोगी है। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।